यह question देरके हम लोगो find the scalar and vector component of the vector with initial point a2,1 and with end terminal point b-5,7 ठीक तो मुझे दो point दे रखे हैं यही एक vector है जिसका scalar और vector component बताने है मुझे और उस vector का जो initial point है वो point है हमारा a2,1 और उसका terminal point है यानि end point है b minus 5,7 तो जो vector है वो हमारा यहार यह हमारा vector है तो यह a-b vector होगा है जिसका initial point 2,1 है और जिसका terminal point है b यानि minus 5,7 तो अब मुझे इस vector के scalar or vector component बताने है तो पहले हम यह vector लिख लेता हूँ तो देखिए यह जो a point है इसका मुझे position vector पता है position vector कैसे लिखते है position vector कैसे लिखते है अगर हमें coordinate पता है तो simply x coordinate के साथ i cap और y coordinate के साथ j cap लिख देते है तो यह position vector हो गया है इस point का position vector क्या हो जाएगा तो हो जाएगा minus 5 i cap plus 7 j cap अब मुझे लिखना है vector a b a b vector तो देखिए a b vector कैसे लिखते है यह equal होता है position vector of b minus position vector of a right हमेंचे यह होता है अब देखिए position vector of b क्या है position vector of b है minus 5 i cap plus 7 j cap and minus में हमारा 2 i cap plus j cap अब आइक अब आइक यहाँचे अब आइक साथ और यह दोनों एक साथ और यह दोनों एक साथ अड़कर देंगा यह कितना होता है मैनस 5 और मैनस 2 होता है minus 7 i cap और जेवाला कितना होता है 7-1 यहाँचे जो है बेक्टर मिल गया a b vector और तो पहले स्केलर कंपोनेंट की बात करते हैं तो इसकेलर कंपोनेंट जो क्या है यह जो जो जाफ के साथ लिखा हुआ है तो इसकेलर कंपोनेंट हो गया हमारा और माइनस 7 और 6 जो इसकेलर कंपोनेंट हो गया है along x-axis and y-axis ठीक है रेस्पेक्टिवली ठीक है तो मैंने यहां पर जो इसकेलर कंपोनेंट है वो हमारे तो यहां तो मैंने तहीन केला हुआ है तो मैंने इसकेलर कंपोनेंट हो गया सो जो छो वेक्टर कंपोनेंट होंगे तो वैक्टर component so vector component are minus 7 i cap and 6 j cap along x axis and y axis respectively okay so यह यह हमारे vector component है कौनसे कौनसे जैसे minus 7 iota जो हमार x axis के along का vector component हो गया और 6 sorry iota नहीं इसको i cap बोलेंगे minus 6 i cap और ऐसे जो 6 j cap है वो हमारा y axis के along का component हो गया और again जो हमाइन से बता रहा है कि यह negative x axis में है क्योंकि यह इसके साथ है और यह वाला हमारा y axis के साथ है तो यह हमारा answer हो गया